दोस्तों, आप देख रहे हैं Sundar Bihar. आज Sunday है और मैं हाजिर हूं Sunday comment box लेकर के। मछली के शिकार से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल है जो Sundar Bihar चैनल के ऊपर कमेंट में आता है, हम कोशिश करते हैं उसी दिन जवाब देने के लिए। अगर कोई सवाल ऐसा है जिसको समझाने के लिए समय चाहिए तो उसको हम comment box में शामिल करते हैं ताकि हमारे व्यूअर को अच्छा से समझ में आ सके। दोस्तों, आपके मन में भी अगर कोई सवाल है तो प्लीज़ हमसे सवाल कीजिए, हम कोशिश करेंगे आपके सवालों का जवाब देने के लिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, देखते हैं आज का पहला कमेंट किनका है। आज का पहला कमेंट है धर्मा शेख सिद्दीकी की तरफ से। लिखते हैं कि वाह सुंदर भाई, काबिल तारीफ़ है तुम्हारी चराई और चारा बहुत बढ़िया भैया, बहुत अच्छा लगता है तुम्हारा video देखकर। मैं आपको thank you बोलूँगा सर, आपको अच्छा लगा सर, शिकार कीजिए, शिकार करके भी रिप्लाई कीजिएगा और शिकार मिलता है तो उस video को अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा और हमें सपोर्ट कीजिएगा। Thank you sir. अगला कमेंट है साजिद शेख की तरफ से। लिखते हैं कि सर नदी में मुरल मछली बहुत है, पानी भी है, मछली ऊपर भी आती है और चारा नहीं खा रही है, क्या समस्या है सर बताएं। देखिए सर, मछली अगर चारा नहीं खा रही है मुरल मछली तो उसके लिए आपको ज़िंदा मछली देना चाहिए। ख़ास तौर से पोठिया मछली का आप इस्तेमाल कर सकते हैं, या बड़ा वाला jhinga मछली अगर मिल जाए तो उसका मांस आप, यानी ऊपर का जो कवर है उसको हटा करके उसका मांस आप fishing हुक में लगा लगाएंगे और शिकार करेंगे तो बेहतर शिकार होता है। ये मुरल मछली को पसंद है दोनों चीज़, आप इससे शिकार करेंगे। अगर jhinga मछली मरा हुआ है उसका मांस लगाएंगे तभी भी मुरल मछली आ जाएगा, लेकिन पोठिया मछली आपको ज़िंदा चाहिए, छोटी पोठिया मछली होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए, तब बेहतर शिकार कर पाएंगे। Thank you sir. अगला कमेंट है टिनसू के तरफ से। लिखते हैं कि मेरा नाम बोली जी video में। लीजिए सर, मैं आपका नाम बोल दिया, आप बहुत ही अच्छे हैं सर। मैं कोशिश करूंगा कि जो भी हमारे व्यूअर हैं उनका कोई भी कमेंट नहीं छूटे। दोस्त, मैं कोशिश करता हूं सारे लोगों का कमेंट पढ़ने के लिए, भले ही मुझे video दो पार्ट में बनाना पड़े। आपका भी नाम बोला, thank you sir. अगला कमेंट है राम रतन हजनाले के तरफ से। लिखते हैं नदी में मछली कहाँ ज़्यादा रहती है, कैसे पहचाने। देखिए सर, नदी में बहुत सारी मछलियाँ रहती है और इनके रहने का लोकेशन अलग-अलग होता है। मैं यहाँ थोड़ा शॉर्टकट में कुछ मछलियों के बारे में बताता हूँ। मैं कोशिश करूँगा कि एक अलग से इसका video बनाऊँ। तो देखिए, rohu, katla, ग्रास, इस तरह की जो कार्प मछली है वो पानी में जो किनारे वाला हिस्सा है, घास या शैवाल होता है, वो अक्सर उधर घूमती रहती है चारा खाने के लिए, तो आप वहाँ शिकार कर लेंगे।
Baam machhli है, ये पथरीले जगह पे होती है, जहाँ पत्थर, बोल्डर, ब्लॉक हो, इनको वहाँ छिपने में आसानी होता है, वहाँ पर ये होती है। अगर लकड़ी का कोई टुकड़ा है, बहुत ज़्यादा जमा है, पत्थर है, बोल्डर है, ब्लॉक है, उसके आसपास में ये रहती है, छिपती है वहाँ पर और वहीं से वो अपना चारा पकड़ती है, शिकार खाती है, वहीं से हम लोग भी शिकार करते हैं। अगर मिट्टी वाला जगह है, उसके अंदर किनारे किनारे या पानी के अंदर होल है, वहाँ भी ये छिपती है, लेकिन कम होती है। पत्थर, बोल्डर, ब्लॉक जहाँ पे होगा वहाँ ये मछली आपको आसानी से मिलेगी। उसी तरह बड़ा वाला स्नेक हेड है, वो घास के आसपास में घूमता रहता है। नदी के किनारे देखेंगे अगर घास है तो समझ लीजिए वहाँ स्नेक हेड है। उसका वजह होता है वो बड़ी जो छोटी मछलियाँ होती हैं उनको खाने के लिए आता है। उसी तरह बुआल मछली है और भी बहुत सारी मछलियां हैं, लेकिन इनको प्रैक्टिकल दिखाने के लिए हमें समय चाहिए। मैं कोशिश करूंगा सर इसको प्रैक्टिकल मैं दिखाऊं कि कौन सा मछली कहां होती है, ताकि हमारे व्यूअर लोगों को शिकार करने में आसानी होगा। मैं बहुत बार बताया हूं video में, प्रैक्टिकल नहीं दिखाया हूं, तो दोस्त मैं कोशिश करूंगा प्रैक्टिकल दिखाने के लिए। Thank you sir. अगला कमेंट है दीप दिलीप कुमार की तरफ से, लिखते हैं कि सर मैं छत्तीसगढ़ से हूँ, नदी में लंबा डोरी के लिए चारा जो 30 मीटर की दूरी हो, 20 फीट गहरा हो, छोटी मछली ना खाए प्लीज़ सर। तो देखिए सर, ऐसे जगह शिकार करने के लिए जैसा आप लोकेशन बता रहे हैं उस तरह के जगह पर शिकार करने के लिए हार्ड चारा हम लोग बनाते हैं। तो आप मछली का अंदाज़ा लगा लीजिए कि किस तरह की मछली वहाँ हो सकती है, कितना बड़ा चारा खाएगी। तो वो घर पर जो चारा बनाएंगे उसको पहले ही तैयार कर लिया जाता है। तैयार करने के बाद से गोल गोल बना लीजिए, हल्का लंबा बना लीजिए। उसके बाद से उस सारा चारा को खौलते हुए पानी में 15 सेकंड के लिए डालिए और उसको छान करके बाहर निकाल लीजिए, 15 सेकंड से ज़्यादा नहीं। तो उससे क्या होगा कि उसके ऊपर वाला हिस्सा जो है थोड़ा हार्ड हो जाएगा। fishing हुक में लगाकर आप जब फेंकेंगे तो हुक से निकल के नहीं गिरेगा और पानी में भी जल्दी नहीं घुलेगा। तो ये तरीका हम लोग इस्तेमाल करते हैं। अगर नहीं समझ में आएगा तो इस चैनल पर हमने video डाला है जिसका टाइटल है Hunting many fish with one bait. इसमें हमने प्रैक्टिकल उसको बना के दिखाया है। दोस्त आप भी उस तरीका से चारा बनाइए और मछली का शिकार कीजिए। Thank you sir. Okay दोस्तों, video काफ़ी लंबा हो रहा है। Sundar Bihar देखने के लिए धन्यवाद। Thank you, शुक्रिया।